नमस्कार, Bharat Tv में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कविता उपाध्याय, वार्ड नंबर 42 दिलशाद गार्डन, और पार्टी है जागो। जागो पार्टी से सुखदेव सिंह रामनगर उम्मीदवार हैं और समय बहुत कम है, 25 अप्रैल सामने है। वोटिंग के लिए आप सभी को आना है। क्यों जागो पार्टी, इसी पे चर्चा आगे करेंगे, लेकिन उससे पहले बैसाखी की आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं और सुखदेव जी से भी कहेंगे, सर बैसाखी की कैसे शुभकामनाएं आज देंगे?
ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਫਤਿਹ। ਕੱਲ੍ਹ ਖਾਲਸਾ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪ ਸਭ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਔਰ ਸਾਡੀ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਅਸੀਂ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁੰਦਰ ਨਗਰੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਵਿਖੇ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਆਉਣ, ਗੁਰੂ ਘਰ ਆਉਣ ਔਰ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣ ਦੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨ।
सर, लोगों से मिलना आपका होता है, जब सुंदर नगरी की बात आती है तो एक चर्चा ये होती है कि अभी हाल ही में आप मिलने गए और कुछ वादे करके आए, क्या वो बात सच है और है तो वो क्या बात है?
हम्म, हाँ जी, सुंदर नगरी गुरुद्वारे में जैसे मैंने संगत दर्शन के लिए गया तो वहाँ पे तकरीबन चालीस पचास बुज़ुर्ग माताएं बैठी हुई थी। तो जैसे ही मैंने अपनी बात कही तो पाठी साहब कहते चलो जी हम चल रहे हैं। मैंने कहा नहीं रुक जाओ दो मिनट। माता जी शायद उनके फेस से ऐसे लग रहा है कि कुछ कहना चाहती है मुझे वो, तो कह रहे नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ये वैसे ही बैठी।
जी।
मैंने कहा नहीं आप पाँच मिनट रुक जाओ, दस मिनट रुक जाओ, कुछ कहना चाहती हैं। तो पाँच मिनट के बाद एक माता बुजुर्ग महिला जो कि पचपन साल उम्र की थी, वो बोली, कह रही सुखदेव जी हम चाहते हैं कि अगर आप जीतो तो हमारे लिए यहाँ पे पंजाबी सिखाने का इंतज़ाम ज़रूर करो। सुन के मन को इतना लगा कि एक पचपन साल की औरत अपनी इच्छा रखती है, डिज़ायर रखती है कि मैं पढ़ूँ, है ना।
जी।
फिर मैंने उसने वादा किया, मैंने कहा जी मैं जीतूँ या हारूँ डजेंट मैटर, मुझे कोई मतलब नहीं है उससे। आने वाले नेक्स्ट मंथ से, मई से, मई से हर संडे के संडे दो घंटे के लिए मैं टीचर अपॉइंट करूँगा जो कि लेडीज़ को और बच्चों को हिंदी, इंग्लिश, पंजाबी सिखाया करेंगी।
बहुत अच्छी पहल है और वाकई में अगर व्यक्ति ऐसी चीज़ें रखता है सामने, क्योंकि ये समाज सेवा से जुड़ी एक पहल है और सिक्खी को लेकर के जब इस तरह के कदम उठाए जाते हैं तो वाकई Bharat Tv भी बहुत बहुत इस चीज़ के लिए काबिल तारीफ़ है सुखदेव जी की ये पहल। सर, अभी हाल ही में वार्ड नंबर 42 दिलशाद गार्डन की संगत के बीच से रूबरू हुए सरना जी, उनका कहना था कि सिर्फ और सिर्फ एक ही पार्टी अच्छी है, वो है सरना। उस पर जवाब आपका क्या रहेगा?
जी, आ, हमारी जो संगत है ना वो सब जानी जान है। संगत को सब पता है कौन क्या कर रहा है।
जी।
संगत ने पिछले दिनों में देखा कि बादल दल ने क्या किया, वो अभी भी क्या कर रहे हैं, झूठ पे झूठ, झूठे वादे कर करके गुरु घर के खजाने खाली कर दिए।
जी।
और सबसे बड़ी बात जो तीन सौ अट्ठाईस महाराज के स्वरूप है उनका कोई हिसाब किताब नहीं है और डेरे को माफ़ कर दिया, सारी संगत जानती है। तो इनको तो कभी संगत माफ़ करेगी नहीं।
जी।
अब आ जाओ सरना जी आपकी बारी।
आपने, मुझे याद है, आपने गुरबानी का शब्द वहाँ बोला था, इतनी मार पई गुरलान तय की दर्द ना आया। मतलब आप क्या बताना चाहते हैं? दर्द तो आपके उन आकाओं ने दिया हमारी कौम को, और ऐसा दर्द जो ज़िंदगी भर संगत भूल नहीं सकती। चौरासी मरते मर जाएंगे, मरते मर जाएंगे सर, वहाँ वोट नहीं डालेंगे, कभी भी वहाँ वोट नहीं डालेंगे।
आपको लगता है कि जो चौरासी का जो दर्द है वो आज भी सिख भाइयों के बीच में है और वो इस वजह से कहीं ना कहीं सरना पार्टी को डिनाई कर रहे हैं?
क्या बात कह रहे हैं मैडम। देखिए, जिनके साथ हुआ है, जिनके रिलेशन के साथ हुआ है, रिलेटिव के साथ हुआ है, जिनके पड़ोसियों के साथ हुआ है, या जिन्होंने देखा है, उनके दर्द आज भी है। मैं तो यहाँ था भी नहीं, 86 में मैं तो Delhi आया हूँ, ठीक है, पर उनका दर्द आज मेरे यहाँ दिल में क्यों है?
जी।
मेरे वो भाई हैं, मेरे वो कौम, कौम के मेरे भाई हैं, उनका दर्द मेरा दर्द है। तो मैं नहीं मानता कि कोई ऐसी संगत होगी जिसके दिल में वो दर्द नहीं होगा।
तो जनता उन्हें नकारेगी, आपका कहने का मतलब ये है?
जो सच्चा सिख होगा मेरे हिसाब से उसको वहाँ पे नकारना चाहिए।
सर, एक लोगों का कुछ मेरे पास में कहना, हमसे कुछ लोगों ने ये कहा कि दोनों पार्टीज पर आकर के जाते हैं तो वहाँ भीड़ बहुत दिखाई देती है, लेकिन सुखदेव जी के साथ भीड़ नहीं, वो चुनिंदा लोग लेकर के चलते हैं साथ, ये क्या कारण है?
<laughs> मैडम, उसके अ, दो बात, दो बातें कहना चाहूँगा। पहले तो सुनने वालों को पहले बोल दो माफ़ कर दे कि भाई सबसे पहले बात तो मेरे पास इतना पैसा नहीं है कि मैं इतनी बड़ी भीड़ इकट्ठी कर सकूँ।
मतलब भीड़ पैसों से आती है।
मैडम मैं अ, क्या बोलूँ, आप जानते हैं वो कौन सी भीड़ है, क्या भीड़ है, और मैं नहीं जानता, पूरी संगत जानती है वो भीड़ कहाँ से आती है, कहाँ से भीड़ है, क्यों आती है और किस मजबूरी में आती है।
जी।
सबसे बड़ी बात ये है किस मजबूरी में आती है, सबसे बड़ी बात ये है उसके अंदर। उसके बाद मैं तो पढ़ा लिखा इंसान हूँ, जब मुझे नॉमिनेशन मिला, टिकट मिली, तो मुझे एक कोड ऑफ कंडक्ट दिया गया जिसके अंदर ये लिखा हुआ है क्लियर कि आपने ज़्यादा भीड़ नहीं इकट्ठी करनी, चार पांच बंदों को लेके चलना है, कोरोना क्वारंटाइन का ध्यान रखना है, सोशल डिस्टेंसिंग करनी है। तो मैं उसी कानून की गाइडलाइन के हिसाब से ही मैं चल रहा हूँ और मैं भीड़ नहीं इकट्ठी करते हुए अपना प्रचार कर रहा हूँ।
तो यानी कि जो दोनों पार्टीज़ के साथ में लोग हैं वो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि या तो वो किसी वजह से उनके साथ है, लेकिन वो कोड ऑफ कंडक्ट के बिल्कुल खिलाफ है ये सारा।
बिल्कुल है मैडम। अ, मैंने जैसे अभी पीछे कुछ वीडियो आ रही थी, कल भी परसों भी देख रहा था, जितनी मतलब मोर देन हंड्रेड पब्लिक इकट्ठी होकर चल रही है और गलियों में, क्योंकि छोटी छोटी गलियां हैं सारे एरियो की, तो ऑब्वियसली पब्लिक एक दूसरे अटैच होती है।
जी।
तो ये भी सुनने में आया कि पीछे कल या परसों आठ नौ केस निकले हुए हैं क्वारंटाइन, मतलब उनको कोरोना हो गया है। तो मैं चाहता हूँ कि सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि भीड़ कम से कम हो, ताकि हम वोट तो जो जानी जानी है, हम अपना कहीं स्वास्थ्य ना खो बैठे खो बैठे।
सुखदेव जी, आपकी बात बिल्कुल सही लगी मुझे कि वाकई में सबसे पहले जीवन है, लेकिन आपको नहीं लगता जब चुनाव आ जाते हैं तो कोरोना कहीं दूर चला जाता है? बंगाल का केस देख लीजिए।
मैडम, ऐसा है कि मैं इस चीज़ को मानता हूँ, बट हमें प्रिकॉशन रखना बहुत ज़रूरी है। सबसे बड़ी बात है कि आपको सोच समझ के रहना है। माहौल ऐसा है, कोरोना कहने को कुछ भी नहीं, बट जब हो जाता है तो उसके परिवार को पूछो क्या होता है। तो मैं चाहूँगा प्रिकॉशन लेके चले, मुंह ढक के चले, मास्क पहन के चले और सोशल डिस्टेंसिंग प्लस सैनिटाइज के साथ चले।
बिल्कुल। बिल्कुल सर, लोगों से यही अपील के लिए मैं पूछूंगी। और एक चीज़ और मेरा सवाल आपसे रहेगा कि आपने कहा कि मैं चुनिंदा लोगों को लेकर के चलता हूं, तो कैंपेनिंग आप अपने हिसाब से क्या आपका रूटीन रहता है अगर पूरे दिन का आप डिस्कस करें आज?
मैडम, मेरा ऐसा कुछ खास रूटीन नहीं रहता है वैसे तो, पर जब भी हम चार पांच लोग मिलते हैं, हम फ़ोन करते हैं, तो जो भी मित्र कहता है जी आज हमारे यहाँ आ जाओ, तो हम उनके यहाँ चले जाते हैं। तो आज जैसे वाइफ कह रही कि मैंने अकेले जाना है जी, मैंने कहा जाओ, तो कह रही नहीं मैं देखने जाती हूँ कि मतलब अकेले जाने से क्या होता है, तो मैंने कहा जाओ। फिर उन्होंने अपनी गाड़ी ली और अपना तीन चार लेडीज़ और अपना लेके चले गई प्रचार करने के लिए। वहाँ पे गए, एक डेढ़ घंटा वहाँ पब्लिक से मिले, गेट टुगेदर हुई और आ गए। सो ऐसा कुछ नहीं है, मतलब बेसिकली पब्लिक से ज़्यादा से ज़्यादा मिलना है। प्रचार पब्लिक को मालूम है, हमारी जो यहाँ की संगत है वार्ड फोर्टी टू को, उसको मालूम है कि तीन पार्टियाँ हैं मेन कंपटीशन के अंदर, ठीक है, तीनों के कैंडिडेट कौन कौन से हैं, और उनको ये भी मालूम है कि वोट देनी किसको है।
जी।
सबसे बड़ी बात ये है, उनको ये भी मालूम है कि हमने वोट किसको देनी है। जब उनको खुद ही मालूम है कि वोट किसको देनी है और किस सच्चे इंसान को लेके आना है, तो हमें क्या ज़रूरत है बार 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 करने के लिए। हाँ, हमारा फ़र्ज़ है, हम करेंगे, वोट मांगेंगे।
सर, आपने अभी सभी को इनविटेशन दिया है वार्ड नंबर 42 के लिए, कल आपके जो कार्यक्रम के लिए, बैसाखी के लिए, प्रिकॉशंस को लेकर के आप कोई अपील करें तो।
हाँ, बैसाखी के प्रोग्राम को देखते हुए कि मैं बहुत ज़्यादा मतलब गैदरिंग नहीं कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कोड ऑफ कंडक्ट के हिसाब से हंड्रेड बंदों की गैदरिंग है और सोशल डिस्टेंसिंग के हिसाब से हमने बहुत बड़ा वहाँ पंडाल लगाया है और पब्लिक से रिक्वेस्ट करी है कि आओ और दर्शन करके आप कोशिश करो कि निकलने की कोशिश करो, ये बिल्कुल बहुत ज़्यादा भीड़ ना हो।
बहुत ज़्यादा भीड़ ना हो।
बिल्कुल।
और बिल्कुल Bharat Tv भी यही अपील करेगा कि देखिए डीएसजीएमसी के भी इलेक्शन हैं और जगह-जगह पूरे देश भर में इलेक्शन हो रहे हैं, लेकिन आप सबको के पास एक माध्यम है ये फ़ोन का या फिर टीवी का या समाचार का, आप उसके माध्यम से भी जुड़ सकते हैं और जानकारियाँ ले सकते हैं। और बाकायदा सर का सोश जो कि नंबर है, हेल्पलाइन नंबर, वो भी सर ने कई बार साझा किया है आपसे। अगर नहीं है तो आप कमेंट बॉक्स में नीचे अपने बारे में आपकी समस्या डिस्कस कर सकते हैं, जिसका जवाब खुद सुखदेव जी देंगे। इस बिल्कुल सर कुछ कहना चाहेंगे?
हाँ, मैं और मैं एक बार संगत से और कहना चाहता हूँ कि मेरा नंबर आ, मेरा नंबर है nine eight seven double one nine six zero double one. इसके ऊपर किसी भी संगत को कोई सा भी क्वेश्चन है तो पर्सनली मुझे आप व्हाट्सएप मैसेज डाल सकते हैं, या कोई भी डिस्कशन करनी है, या क्यों है, कैसे है, क्या होना चाहिए, मैं अप्रिशिएट करूँगा और उसका जवाब दूंगा।
बिल्कुल, अगर कोई सवाल भी है तो भी आप बाकायदा इनसे सवाल वो कर सकते हैं, आपके मन में कोई भी शंका है। और हाँ, बैसाखी अच्छे से मनानी है, नवरात्र भी शुरू हो गए हैं, रमज़ान भी शुरू हो गए हैं, त्यौहार शुरू हैं, लेकिन हाँ कोरोना का ध्यान हम सबको रखना है। 25 अप्रैल का दिन आप सबको ही ध्यान रखना है। सुबह 8 बजे वोटिंग के लिए ज़रूर आएँ।
खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।